एक और नोटबंदी। जी हां, आरबीआई ने शुक्रवार यानी 16 मई की शाम को एक चौंकाने वाला अनाउंसमेंट किया कि 2000 रुपए के नोट अब सर्कुलेशन से बाहर हो जाएंगे। जैसे ही ये फैसला सामने आया, लोगों को 8 नवंबर 2016 की याद आ गई, जब पहली बार 500 और 1000 के नोट बंद कर दिए गए थे। उस समय भी काफी सियासी घमासान चले और एक बार फिर 2000 के नोटबंदी पर सियासत तेज हो गई है। इसके साथ ही कई पॉलिटिकल रिएक्शन भी सामने आने लगे हैं। लेकिन ऐसे में ये सवाल उठना लाजमी है कि क्या इस फैसले का असर इकोनॉमी पर देखने को मिल सकता है, क्या शेयर बाजार में इसका असर पड़ेगा और क्या देश के बैंकिंग सिस्टम पर इसका प्रभाव पड़ेगा या फिर नहीं। इस नोटबंदी से क्या फायदे होंगे, क्या नुकसान होंगे, आपको हम इस रिपोर्ट में बताएंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। नमस्कार, मैं हूं अंकिता और आप देख रहे हैं janbhawna Times. सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि क्या इस नोटबंदी से इकोनॉमी पर असर पड़ेगा या फिर नहीं। तो आपको बता दें कि जानकारों का मानना है कि देश में पेमेंट इकोसिस्टम का तेजी के साथ डिजिटलाइजेशन हुआ है, जिसकी वजह से इस बार इस फैसले का इकोनॉमी और मार्केट में कोई असर देखने को नहीं मिलेगा। वैसे देखा जाए तो आमतौर पर लोगों ने बड़े पैमाने पर ऑनलाइन पेमेंट फैसिलिटी का यूज़ करना शुरू कर दिया है, इसलिए जैसे हमने 2016 में पहले देखा था वैसा कोई बड़ा इशू नहीं दिखाई देगा। वहीं एक और जानकार के अनुसार इस कदम से बाजार और अर्थव्यवस्था पर कोई असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि करेंसी का सर्कुलेशन पहले से ही कम है। साथ ही देश में डिजिटलाइजेशन पेमेंट सिस्टम भी काफी मजबूत दिखाई दे रहा है। अब सवाल ये है कि ये नोटबंदी टैक्स कलेक्शन में मदद करेगा या फिर नहीं। इस सवाल पर जानकारों का मानना है कि अब ज्यादातर 2000 के नोट बैंकों के पास हैं और कुछ नोट ब्लैक मनी रखने वालों के पास हो सकते हैं। ब्लैक मनी रखने वाले लोगों को अब पूरी तरह से साइडलाइन कर दिया जाएगा। ये कदम ब्लैक मनी के वॉल्यूम को पूरे तरीके से खत्म करेगा। इसके अलावा टैक्स कलेक्शन में सुधार करने में मदद भी मिलेगा, इसलिए बाजारों के लिए यह पॉजिटिव संकेत है। अब सबसे बड़ा और अहम सवाल कि इस 2000 की नोट से क्या बैंकिंग में सुधार होगा? इस सवाल का जवाब में जानकारों का कहना है कि इस कदम से बैंकों को काफी फायदा होगा और इसका असर आम लोगों को फायदे के रूप में भी देखने को मिलेगा। जिस तरह साल 2016 में नोटबंदी के समय देखा गया कि बैंकों में डिपॉजिट की भरमार हो गई थी, इस बार भी कुछ ऐसा ही देखने को मिलेगा, जिसकी वजह से बैंक डिपॉजिट रेट में इजाफे के प्रेशर का असर कम हो जाएगा। इसके अलावा शॉर्ट टर्म में डिपॉजिट रेट की कटौती भी देखने को मिल सकती है। उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा कि 2000 के नोट बंद करने से किसका फायदा होगा और किसका नुकसान।
इस पर आपकी जो भी राय हो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और भी ऐसी वीडियोस को देखने के लिए आप जुड़े रहें Janbhawna Times के साथ। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। फिलहाल अभी की खबरों में सिर्फ इतना ही। देश और दुनिया की बाकी खबरों को देखने के लिए आप जुड़े रहें Janbhawna Times के साथ। नमस्कार।